हम जहां है यह गोराई मनोरी गाव है यहां पे एसल वर्ल में जगा यह ग्लोबल विपसना पैगड़ा को दान दीती तो जगा जब दान दीती वह जगा में एक स्वयम्भू मंदिर था उनको राना देवी कहने के वांगना देवी नामे देवी का पर राना देवी रान मतलब जो जंगल उते उसको रान बोलते, तो रान में की देवी मतलो राना देवी, तो ये ग्लोबल पेगड़ा के जो ट्रश्टी है संस्तापके, उन्हें ने 2019 में भी उनको मंदिर को तोड़नी का प्रयास किया था, पर गावले ने विरोत किया था, पर वो टाइम पे पुलिस प् बिलिंग बनानी है, मतलब इनकी जो नीती है, उनकी जो कट जो रचा है, उनको कया है, उनको क्या है, उनको मालूम था कि मंदिर हमको तोड़ना ही है, तो इस प्रकर से उन्होंने ये जो सोयमभू देवी का मंदिर था, वो तोड़ा, तो उसके लिए हम ऐसा कहते हैं कि आन यह ऐसा है कि मैडम हर दिन ग्लोबल प्रेगोड़ा में जाती है उन ड्यूटी रहने के बाउजूद भी तो जब ग्लोबल प्रेगोड़ा का शांती फैलाने का संदेश है तो ऐसा गलत का वो कैसा कर सकते हैं सर कितने साल पुराना मंदिर आपका यह लगबक गाव वाले की आसता है लगबक चालीस से पचास सर जुना मंदिर है अभी कोई-कोई अवरत लोग है जिनका उमर 60-65 है तो उनका कहना है कि हम 15 सल की में चापते थी तबसे मंदिर देख रहे हूं सर आपका क्या मांग है सर अने वाले 10 दिन में अगर वहां पे वही जगा पे अगर गाव वालों की श्रद्दा जो मंदिर पे थी अगर वो मंदिर बना के गाव वालों के दर्शन के लिए खुला किया न जाए तो हम मंसे श्टाइल से उग्रा अंद्रोन करेंगे यह सी कि ह मैंने महितिया दिकर मैं हर एक डॉकूमेंट मांगे है और हर एक डॉक्यूमेंट ग्लोबल पेगड़ा के खिलाफ है उनका आग्रिमेंट टाउन प्लानिंग के डॉकूमेंट में हर जगा पे मौजूदे मंधिर था तो इसस सोवयमभू मंदिर कैसा फ्तिं करेंगे तो यहां पे SROAL ने शिप्ट पिया था पर अगर जहां पे सोयंबू स्थान ऐ इन को मंदिर बना के देटे तो ठीक है तो दस दिन बात उनको देखने बिलेगा कि हिंदुत वका मंदिर तोड़ने के बाद क्या होता है यही है कि वहाँ पर मंदीर वापिस मुझे चाहिए क्योंकि अभी गाउवालों की वह आस्तास्ता ने उन लोग इतने सालों से उसकी पुजा पाट करें और उन लोग में जब से पैगोडा बना है तब से वहाँ से उन्होंने एंट्री बंद कर दी इसके लिए यह मंदीर यह में पुलीस वालों ने बहुत दबाव डालने की कोशिश किया था उन लोग के उपर और मतलब जो गाउं के लोग है इसके लिए उन लोग पुड़ा पीछे अटर लेकिन पीछे से पुरा सपोर्ट है उन लोग बोले जब जिस दिन हम लोग आंदोलन करने वाले दो तारिक तक का मैंने टाइम दिया है उनको तर्शिलदार के सामने ऑफिस के सामने हम लोग वहाँ पर भजन करेंगे हमारी संबाजी से ना जिस परकाट तर्श्ति से आपकी बात वहाँ तक पुलीस टेशन से और पुलीस टेशन वाले हमको आश्वासनी दे रहे और मैडम जो है वह मैं खुद बगवान को मानती हूँ वहाँ पर मंदीर खड़ा करूंगी उसके बाद में सेकंड लेटर गई तो उनका वेवार जो मेरे साथ में था एकदम तलगता रूपली बात किया था उन्होंने मेरे से मैंने भी उसका जवाब उनको दिया है और अगर उनको ये बात हम अगर उनको नहीं समझना है तो उग्रे अंदोलन करेंगे